नमस्कार, दिन भर के अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर आपका स्वागत है। आज की सबसे बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है मिडिल ईस्ट से, जहां पर अब अमेरिका पूरी तरीके से इसराइल के साथ खड़ा हो चुका है, जहां पर अमेरिका ने अपने 12 एडवांस युद्धपोत पानी में उतार दिए हैं और अब अगर ईरान एक कदम भी आगे बढ़ाता है तो डेफिनेटली अमेरिका पूरी तरीके से इस वॉर में इन्वॉल्व हो जाएगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट भी मिडिल ईस्ट से सामने निकल के आ रही है, जहां पर अब इसराइल ने ईरान के एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट जनरल को सीरिया के अंदर मार डाला है। अगर आप नोटिस करेंगे तो पाएंगे कि पिछले बहत्तर घंटों के भीतर इसराइल ने ईरान के तीन इंपॉर्टेंट लोगों को मार दिया है। इसके अलावा आज के इस वीडियो में भारत, चीन, ईरान, सीरिया, इसराइल, अमेरिका से जुड़ी हुई इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय खबरें हम आपको बताने वाले हैं। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट अपडेट सामने निकल के आ रही है इसराइल और ईरान से, जहां पर अब इन दोनों के बीच अमेरिका भी इन्वॉल्व हो चुका है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अब से कुछ दिनों पहले ही इसराइल की तरफ से ईरान पर एक बड़ा हमला किया जाता है, जिसमें हमास नेता इस्माइल हानिया की हत्या हो जाती है और उसके बाद से ही मिडिल ईस्ट के अंदर जो टेंशन हैं वो लगातार बढ़ते चली जा रही हैं। इसी बीच अमेरिका पूरी तरीके से रेड अलर्ट पर जा चुका है और सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि अमेरिका सहित भारत और तमाम देश जिनके नागरिक लेबनान के अंदर जाते हैं, इनको भी क्लियर वार्निंग दी जा चुकी है। लेकिन अभी तक सिर्फ स्टेटमेंट के बेसिस पर यह सारी चीजें चल रही थी और अब फाइनली अमेरिका यहाँ पर फिजिकली इन्वॉल्व होने जा रहा है। इसीलिए मिडिल ईस्ट के अंदर अमेरिका ने अपने बारह एडवांस युद्धपोत तैनात कर दिए हैं। रिसेंटली वॉशिंगटन की एक पोस्ट के मुताबिक इस बात का खुलासा किया गया है, जिसमें कई बड़े अधिकारियों ने इस बात की कंफर्मेशन दे दी है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अमेरिका के जिस युद्धपोत को यहाँ पर तैनात किया गया है उसका नाम है यूएस थियोडोर रूजवेल्ट। ये एक ऐसा युद्धपोत है जो जमीन से समुद्र में आसानी से हमला कर सकता है और इस पर करीब चार हजार से भी ज्यादा सैनिक तैनात किए गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक फारस की खाड़ी और पूर्वी सागर में ये बड़े युद्धपोत तैनात कर दिए गए हैं। इसके अलावा रेड सी में लगातार चल रहे क्राइसिस की वजह से अमेरिका ने यहाँ पर भी कई ऐसे एडवांस युद्धपोत तैनात किए थे, लेकिन अब उन्हें यहाँ से हटा करके इन दो नई लोकेशंस पर तैनात किया गया है, क्योंकि इस समय जो कॉन्फ्लिक्ट है वो इसराइल और ईरान के बीच बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। और इसके पीछे सबसे बड़े कारण की बात की जाए तो हमास ने किस तरीके से इसराइल पर सबसे पहले अटैक किया, उसके बाद दोनों देशों में एक नया वॉर शुरू हो गया और ये वॉर अभी तक रुक नहीं रहा, जिसमें तमाम लोगों ने जान गंवा दी है। लेकिन असल में हमास का वो नेता जो ये सारी चीजें करा रहा था वो इस वॉर में इन्वॉल्व नहीं था, बल्कि वो ईरान के अंदर बैठ करके सारी चीजें सिर्फ मॉनिटर कर रहा था और इसी चीज का बदला इसराइल ने लिया, जहां पर ईरान पर एक बड़ा हमला करते हुए इस्माइल हानिया को मारा जा चुका है। लेकिन इसराइल ने अभी तक इस बात की ऑफिशियली कंफर्मेशन नहीं दी है, क्योंकि इससे तनाव और ज्यादा बढ़ सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये भी मिडिल ईस्ट से सामने निकल के आ रही है, जहां पर सीरिया की राजधानी दमिश्क के अंदर ईरान के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कमांडर को मारा जा चुका है। यदि आप इस पूरे प्रोसेस को देखेंगे तो पाएंगे कि पिछले बहत्तर घंटों के भीतर इसराइल की तरफ से बड़ा अटैक किया गया है, जिसमें पहले लेबनान पर अटैक किया गया, क्योंकि लेबनान की तरफ से इसराइल पर हमला किया गया, जिसमें इसराइल के करीब बारह बच्चों ने अपनी जान गंवा दी और इस चीज को लेकर के पूरे इसराइल में आक्रोश जारी हो गया था कि जल्द ही इसराइल बदला लेने वाला है। फिलहाल इसराइल ने उस बात को कंप्लीट किया, उसके बाद ईरान में हमला हुआ और अब सीरिया पर अटैक किया जा चुका है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड क्रॉप्स, जिसे हम I R जीसी के नाम से जानते हैं, इसका शीर्ष कमांडर जिसका नाम है कमांडर आमिर अली हाजी जादे, इसकी हत्या की जा चुकी है। फिलहाल इस चीज को लेकर के ईरान ने कंफर्मेशन दे दी है और जो खबरें अभी तक सीरिया से सामने निकल के आ रही थी, इस बात का खंडन पूरी तरीके से ईरान की तरफ से किया जा चुका है। लेकिन रिपोर्ट्स आपके सामने हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि कई इंटरनेशनल रिपोर्ट्स और मीडिया ने इस बात को कवर करना शुरू कर दिया है। और ये चिंता सिर्फ इसराइल, ईरान या फिर कहें मिडिल ईस्ट की नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लिए है। असल में पिछले बहत्तर घंटों के भीतर इसराइल ने यह तीसरा अटैक किया है। इसके अलावा पिछले छह महीने में निकाल करके देखा जाए तो पांच से भी ज्यादा अलग अलग देशों पर इसराइल की तरफ से हमले किए गए हैं। अगर ये सारे कंट्रीज एक साथ होकर के इंटरनेशनली प्रेशर बनाने की कोशिश करते हैं तो डेफिनेटली जियोपॉलिटिक्स में हमें कई बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। आपके हिसाब से सिचुएशन में क्या करना चाहिए, ग्लोबल शांति या फिर एक वॉर शुरू कर देनी चाहिए? कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत और वियतनाम से सामने निकल के आ रही है, जहां पर आज भारत हो, वियतनाम हो, फिलीपींस हो या फिर ताइवान, ये सभी चीन के दुश्मन है और चीन लगातार इन पर हमले करने की कोशिश करता आ रहा है। इसी बीच अगर ये सभी देश एक साथ होकर के काम करते हैं तो डेफिनेटली चीन से इसको झटका लगेगा। और अब इसके रिजल्ट्स दिखने शुरू हो चुके हैं, जहां पर रिसेंटली वियतनाम के पीएम फाम भारत दौरे पर आए हैं और भारत आते ही कई इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स किए गए हैं। लेकिन इसी बीच भारत की तरफ से वियतनाम को करीब 300 मिलियन यूएस डॉलर का लोन दिया गया है और ये लोन बहुत ही कम इंटरेस्ट पर दिया गया है, जिससे वियतनाम कभी भी इस चीज़ का इस्तेमाल करते हुए भारत से कई सारी चीज़ें खरीद सकता है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक वियतनाम यहाँ पर कुछ नहीं बल्कि भारत से हथियार खरीदने वाला है। इसमें ब्रह्मोस मिसाइल शामिल हो सकती है, क्योंकि वियतनाम के जस्ट पड़ोस में स्थित फिलीपींस ने कुछ दिनों पहले ही भारत से ब्रह्मोस मिसाइल सक्सेसफुली खरीद करके चाइना की तरफ टारगेट करते हुए इंस्टॉल भी कर दी है। ऐसे में वियतनाम के ऊपर भी चीन लगातार प्रेशर बनाने की कोशिश करता है और अब वियतनाम को भारत से मिले इस लोन का इस्तेमाल डिफेंस परचेस में जरूर किया जाएगा। फिलहाल इससे लगता है कि भारत और वियतनाम के रिश्ते और ज्यादा मजबूत हो जाएंगे, क्योंकि कुछ समय पहले भारत की तरफ से वियतनाम को सिर्फ 100 मिलियन यूएस डॉलर का लोन दिया गया था, लेकिन वियतनाम ने कहा कि ये बहुत ज्यादा कम है, हम इसका इस्तेमाल कैसे करें। और अब फाइनली भारत ने इस बजट को इंक्रीज कर दिया है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि वियतनाम के साथ भारत के रिलेशन स्ट्रांग होते चले जाते हैं तो डेफिनेटली इस साउथ चाइना सी में चाइना को काउंटर करने में हमें काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। आज दोनों ही देश काफी बड़े बायलैटरल ट्रेड पार्टनर हैं, करीब 15 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास दोनों ही देश इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं। वहीं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये भी साउथ चाइना सी से सामने निकल के आ रही है, जहां पर साउथ चाइना सी में मौजूद फिलीपींस लगातार भारत की तरफ से भेजी गई ब्रह्मोस मिसाइल की तारीफ कर रहा है और कई बार इनके ऐसे इंटरव्यूज किए जा रहे हैं जिससे चाइना को जलाने की कोशिश की जा रही है। जहां पर रिसेंटली फिलीपींस के राजदूत जैसेल एक इंटरव्यू के दौरान ये स्टेटमेंट देते हैं कि अब भारत और फिलीपींस बहुत अच्छे पार्टनर बन चुके हैं। हम अपने देश के जो भी छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं यहाँ पर भारत को माइनिंग और ऑयल एक्सप्लोरेशन के लिए तमाम प्रोजेक्ट सौंपने वाले हैं। ऑलरेडी भारत की ओएनजीसी और कई ऐसी कंपनीज है जहां पर इस काम को ऑलरेडी कर रही हैं। अगर इस डिस्प्यूट के मेन ओरिजिन की बात की जाए तो आज फिलीपींस के पास करीब 7,600 छोटे छोटे द्वीप हैं और इंटरनेशनल लेवल पर भी इन्हें फिलीपींस का हिस्सा माना जाता है। लेकिन चीन लगातार साउथ चाइना सी में फिलीपींस के कई एरियाज पर आर्टिफिशियल आइलैंड बनाते हुए अपना खुद को क्लेम करता आया है और इवन कई बार फिलीपींस के स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंदर घुसकर भी चीन ने कई प्रकार की मिलिट्री एक्सरसाइज की है। लेकिन भारत से भेजी गई इस मिसाइल की ताकत के दम पर अब फिलीपींस भी चीन को जवाब देना सीख चुका है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये आईएमएफ से सामने निकल के आ रही है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि इस समय भारत की अर्थव्यवस्था जिस रफ्तार से आगे बढ़ रही है, इसकी तारीफ न सिर्फ आईएमएफ बल्कि वर्ल्ड बैंक और दुनिया के तमाम ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने की है। लेकिन आईएमएफ एक ऐसी संस्था है जिसने पिछले एक साल के अंदर तीन बार अपने डेटा को करेक्ट करते हुए बताया है कि भारत की रफ्तार यानी कि अर्थव्यवस्था की रफ्तार किस तेजी से आगे बढ़ेगी, इसका अंदाजा लगाया गया है। लेकिन अब एक नई रिपोर्ट सामने निकल के आई है जिसमें भारत की अर्थव्यवस्था पांच ट्रिलियन डॉलर नहीं बल्कि पचपन ट्रिलियन डॉलर तक बनाने की बातचीत शुरू हो चुकी है। असल में भारत के कॉमर्स मिनिस्ट्री पीयूष गोयल जी ने एक रिसेंटली हुए समारोह के दौरान इस बात का खुलासा किया। उन्होंने कहा कि अब हमारा लक्ष्य भारत को पचपन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाने का है। इसमें आत्मनिर्भर भारत, टेक्नोलॉजी, स्ट्रॉन्ग फॉरेस्ट रिजर्व, इन सभी चीजों के साथ हम आगे बढ़ने वाले हैं, जिसमें वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक भारत पचपन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनने वाला है। और ये बड़े स्टेटमेंट दिए गए हैं आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड में हुई एक इंपॉर्टेंट चर्चा के दौरान। इसमें बताया गया है कि आज भारत की अर्थव्यवस्था सात से आठ प्रतिशत की दर से आगे बढ़ रही है, लेकिन लगातार इसमें कई बार करेक्शंस किए गए हैं। पहले जहां पूरी दुनिया तीन चार परसेंट के ग्रोथ रेट से आगे बढ़ रही थी, भारत भी उसी लिस्ट में शामिल था। इसीलिए आईएमएफ ने डेटा रिलीज करते हुए बताया कि भारत की ग्रोथ रेट भी इसी के आसपास रहने वाली है। लेकिन कुछ समय बाद आईएमएफ अपने डेटा को करेक्ट करते हुए भारत को छह से साढ़े छह परसेंट के बीच लाता है। लेकिन कुछ दिनों बाद भारत की अर्थव्यवस्था को देख करके इन्हें रियलाइज नहीं होता और अपनी रिपोर्ट को फिर से करेक्ट करते हैं और फिर बताते हैं कि भारत की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ये सात से आठ परसेंट के बीच में ही रहने वाली है और अगले कई सालों तक ये इसी तरीके से बढ़ती रहेगी, जिससे सीधे सीधे भारत की इकोनॉमी को फायदा होगा और इसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन भारत सरकार की नई नई पॉलिसीज का होने वाला है। लेकिन अभी भी भारत को बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। भारत के अंदर स्किल्ड लेबर फोर्स की जरूरत पड़ेगी। भारत के अंदर जो अनएम्प्लॉयमेंट है इसको कम करने की जरूरत है। इसके अलावा जो भारत के अंदर आने वाली इन्वेस्टमेंट भी है ये अब पूरी तरीके से रुकती हुई नजर आ रही है, क्योंकि इटली जैसे देश जो कि भारत से कसम खा के बैठे थे कि हम किसी और देश से इन्वेस्टमेंट नहीं मंगाएंगे, लेकिन इकोनॉमी डिक्लाइन की वजह से इन्होंने भी अपने देश के अंदर चाइनीज इन्वेस्टमेंट को परमिशन दे दी है। और रिसेंटली भारत ने भी कुछ ऐसे कदम उठाने पर सहमति जताई है, यानी कि अब भारत के अंदर चाइना भी इन्वेस्टमेंट करने वाला है। बाकी क्या कुछ मानना है आपका इन सभी अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।